So Hello Everyone, स्वागर थे आप सबका एक और नए ब्लॉग में और आज का व्लॉग है कि मैं जारकन स्टेडियम जा रहा हूँ रांची का जहां क्रिकेट मैच होता है कल है इंडिया वासा सौथ अफरिका मैच So मैंने तो पेटीम से टिकट बुक कर लिया था बट उसे भी फिजिकल जाके लेना पड़ेगा So चलिए आप लोगों को भी दिखाऊंगा So वो वीडियो में बने रखिएगा So फ्रेंड अभी मैं निकला हुआ हूँ रास्ते में हूँ Just अभी विधान सबक रॉस किया हूँ और अभी रांची स्टेडियम पहुँचने वाला हूँ दो-तिन मिनिट में So देखिए मैं पहुँच गया हूँ स्टेडियम के बाहर जहां टिकट काउंटर है और यहां इतनी ज़्यादा भीड है कि क्या ही कहूँ मुझे तो लगा ही नहीं था कि इतनी ज़्यादा भीड भी होगी तो चलिए आप लोगों दिखाता हूँ भीड तो देखिए यहां पे भीड सामने टिकट काउंटर है और अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है टिकट देना और मुझे लगा था कुछ गिने चीने लोग होंगे लेकिन यहां तो बहुत लोग है चलिए आप लोगों दिखाता हूँ कितनी लंबी लाइन है यहां पे यह दिखिए कितनी लंबी लाइन है आगे यह तो मतलब मैं जहां तर दिखा पा रहा हूँ दिखा पा रहा हूं लेकिन आगे बहुत ज्यादा लंबी लाइन है तो पता नहीं मुझे तो लगता आशा है रात हो जाएगा किकट मिलते मिलते तब तक चले कुछ खा लेतना हूं यह दिखें यहाँ पर चॉप है और यहाँ भी देखिए बहुत कुछ है खाने के लिए मैंने तो आनरसा खाया है यहाँ पर और बहुत साइच चटपटी चीजे भी है जिनके इनको मुझे पानी आ रहा हुआ है वो भी आ जाये जल्दी से यहाँ पर और फाइनली वेट करते करते रात के ग्यारा बजे हमें टिकट मिली देखें यहाँ टिकट काउंटर से तो फ्रेंड्स फाइनली रात के बारा बजे नहीं और अब जाके देखिए टिकट मिली है हालत खराब हो गये आज तो ठैंस टु भासकर जो इतना रात में तो यह देखिए स्टेडियम के बाहर रात का सीन पुरा खाली खाली राता एकदम सन्नाटा और हम लोग क्योंकि लेट में आया थे टिकट लेने लगबग दो पहर के दो-तीन बजे वह भी लेट ही था तो इसलिए भीड बहुत जादा थी तो इसलिए से लेट हो गया हम लोग में लाइन में लगके सबकी हालत खराब हो गई है तो अब हम जा रहे है कॉफी सेंटर कॉफी पीने के लिए देखते हैं अब में खुला होगा तब ना खुलने का चांस है मिल जाएगा देखता है और अगर आपको टिकट कलेक्ट करना है इस्टेडियम से तो लास्ट डे मत छोड़े लाज डे बिल्कुल भी नहीं है तो फ्रेंड्स रात के बारा बजे भी देखिए हम लोग को यह कॉफी शॉप खोली हुई मिली और यहां हम लोग ने बहुती टेस्टी कॉफी पी तो अच्छा लगाए काफी अच्छी है दुकान और यह देखिए रास्ता पूरा सुनसान है तो दोस्तो इस ब्लॉग को यही खतम करते हैं और अगला ब्लॉग इंडिया वसा सौथ अफ्रिका में अच्छी दिखाऊंगा तो उससे आप लोग ज़रूर देखिएगा ओके ठैंक यू